हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके YouTube channel S M CLASSES में।
दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन को, जिन्हें हम ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। ये ऐसे ट्रिक है, अगर आप इन्हें याद कर लेते हैं तो आप लाइफ टाइम इन रिएक्शन को भूल नहीं पाएंगे। और अक्सर आपके कंपटीशन के एग्जाम में ये रिएक्शन आते हैं और इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज के रिएक्शन क्या है और इन रिएक्शन को हम कैसे याद करेंगे, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Hoffman bromide reaction की। तो अगर हम इसके रिएक्शन की बात करें तो पहले आप इसके नाम को देखो, इसके नाम में ही पूरा ट्रिक छुपा हुआ है। तो जैसे कि हॉफमैन में हम एच ओ और मैन का ए एन लेंगे, ठीक है। तो हॉफमैन का जो लास्ट का ए एन है उससे एन ए ले लेते हैं और एच ओ से ले लेते हैं ओ एच, यानी कि इसको जस्ट रिवर्स से चलते हैं, तो हमारा क्या मिलेगा, एन ए ओ एच। अब बढ़ते हैं इसके अगले वर्ड की ओर। अगला वर्ड है ब्रोमामाइड। तो नाम में है ब्रोमीन और एमाइड, यानी कि ब्रोमामाइड में ब्रोमीन और एमाइड हमें मिलता है। तो हमें नाम से क्या-क्या मिला, आइए देखते हैं। तो ब्रोमामाइड से हमें मिल गया ब्रोमीन और एमाइड, यानी कि ब्रोमीन प्लस एमाइड, और हॉफमैन से हमें मिल गया एन ए ओ एच। अब लास्ट स्टेप है कि प्रोडक्ट क्या बनेगा, और हम सभी जानते हैं कि प्रोडक्ट जो होता है हमारा रिएक्टेंट से ही बनता है। तो देखेंगे यहाँ पर हमारा जो मेन रिएक्टेंट है वो है एमाइड, और एमाइड जो है एक नाइट्रोजिनस कंपाउंड है। तो ये नाइट्रोजिनस कंपाउंड है तो ये नाइट्रोजिनस प्रोडक्ट भी बनाएगा। तो आपके सिलेबस में नाइट्रोजिनस प्रोडक्ट वाला एक ही चैप्टर है, वो है एमीन्स। तो इस तरह हमारा प्रोडक्ट क्या बनेगा, एमीन बनेगा। तो याद रखिएगा कि Hoffman bromide reaction में होगा क्या, amide plus bromine plus N A O H मिलकर बनाएंगे एमीन। आइए देखते हैं हमारा दूसरा रिएक्शन क्या है और इसका ट्रिक क्या है। तो हमारा अगला रिएक्शन है Cannizzaro reaction. तो यहाँ पर जो Cannizzaro है ये साइंटिस्ट का नाम है। अब इसी नाम से हम लोग ट्रिक को याद करेंगे। तो यदि हम बात करें Cannizzaro की, तो Cannizzaro basically आपका जो था वो साउथ अफ्रीकन था। अब इस लाइन को हम कैसे लिखेंगे, इस लाइन को लिखेंगे Cannizzaro basically was a South African, यानी कि ऐसे। तो आइए देखते हैं कि Cannizzaro basically was a South African से हमें क्या-क्या मिलता है। तो Cannizzaro से हमें मिल जाएगा Cannizzaro, बेसिकली से मिल जाएगा बेस, वाज एक ग्रामर वर्ड है, हम इसको कट करेंगे। ए से मिल जाएगा हमें एल्डिहाइड, और साउथ अफ्रीकन के एस से मिलेगा साल्ट, और ए से मिलेगा अल्कोहल। तो इस प्रकार हम इसे याद कर सकते हैं कि Cannizzaro reaction में बेस का उपयोग करके हम एल्डिहाइड से सॉल्ट और अल्कोहल प्राप्त करते हैं। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ कि Cannizzaro reaction में बेस का यूज़ करके एल्डिहाइड से हमें साल्ट और अल्कोहल मिलता है। अब आपके दिमाग में होगा कि ये जो बेस यूज़ कर रहा है वो कंसनट्रेटेड है या डाइल्यूट। तो रिएक्शन का नाम है Cannizzaro, यानी कि सी से Cannizzaro और सी से याद कर सकते हैं कंसनट्रेटेड। तो यहाँ पर जो बेस यूज़ होगा वो होगा कंसनट्रेटेड।
आइए अगला रिएक्शन और उसका ट्रिक देखते हैं। तो अगला हमारा रिएक्शन है रीमन टीमन रिएक्शन। तो रीमन टीमन दो भाई थे जिन्हें अल्कोहल बहुत पसंद था। यहाँ पर अल्कोहल का मेरा मतलब है फिनॉल से। तो फिनॉल के साथ ये प्रॉब्लम थी कि जो फिनॉल का नशा था वो बहुत जल्दी उतर जाता था। तो रीमर और टीमन ने सोचा कि ऐसा क्या मिलाया जाए कि जो फिनॉल है उसका नशा एक साल तक चले। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि क्लोरोफॉर्म से व्यक्ति बेहोश हो जाता है। तो रीमन और टीमन ने क्या किया कि फिनॉल को, तो यहाँ पे के ओ एच का मतलब हो गया को, क्लोरोफॉर्म में मिला दिया, जिससे कि पीने वाला व्यक्ति एक साल तक बेहोश रहता है। तो साल का मतलब है सेल्सल्डिहाइड। तो ये रिएक्शन है, तो रिएक्शन में फिनॉल, के ओ एच और क्लोरोफॉर्म को लेते हैं तो सेल्सल्डिहाइड का फॉर्मेशन होता है। तो दोस्तों आपको ट्रिक कैसे लगे आप ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका बेनिफिट पा सकें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले ट्रिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।